कल पापा की, दादू की, दादी की, दाए की, चाथी की अगर गड़ी नहीं है तो उनसे मांग लेना और ले के जाना गड़ी ठीक है उसके बाद 30 मिनट तुम देखना एक दिन मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मदा भी आएगा अजा, इसके बाद आपने पूरी रात जागना पड़े जागना बट पेपर से पहले एक बुराना पेपर उठाओ और उसका टेस्पेलिंग मिस्टेक, हाला के पेपर लंग्ती आएगा त बाद के देखना, कोन सी स्पैलिंग आप गलत लिख रहे हो, और खुला खुला लिखना, ऐसे नहीं है कि मतलब कॉण्जूसी कर रही हो, पेपर की पर कौट बड़ा अच्छा है, जुल्फकार का फेपर बहुत अच्छा है, परहाना का फेपर बहुत अच्छा है, इंदि में आपके जीरो नंबर होंगे बर जब आप कुछ लिख के आते हो तो पांच में से ना करते हुए तो दो नंबर तो देगा और साइंस की टेंशन बिलकुल नहीं नहीं ना क्योंकि साइंस के में ने सारे वन शाट अपने यूट्यूब चैनल पे डाल दिये हैं आपने बहुत इंपॉर्टन इंफॉर्मेशन है अच्छे से सुनना समझना चाहिए अगर आप मैं 2x पर देखना में DAVID कुईम्क नहीं चाहिए अश्यूर्ह का ँचाहिताना मिझा उस पे नहीं कि यूट्ज़ कर दे में ओक उससले पहले में आपको थोड़ा मॉटिवेट करने के लिए एक शेर सुना देता हूं किया है तुए अपने पर बरोसा रख देखना एक ऐसा मनजर भी आएगा तू अपने पे बरोशा रख देखना एक ऐसा मनजर भी आएगा तुम प्यासे हो तुमारे पास चल के समुन्दर भी आएगा वावा तुम प्यासे हो तुमारे पास चल के समुन्दर भी आएगा और इस तरह बीच में ठक के मत हार मन्जिल के ओ आशिक तुम देखना एक दिन मन्जिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा अच्छा हम टॉपिक पे आते हैं मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस लास दिन में आपने किस किस चीज का दियान रखना है अच्छा देखो अभी मैं ये मान के चल रहा हूँ कि पिछले 10 दिनों में आपने स्लेबस बहुत अच्छे से पढ़ा होगा ये मैं मान रहा हूँ अभी आपने क्या करना है अभी आपने chapter की summary देखनी है इसको अच्छे से revision मारनी है अच्छे से revision मारनी है कम से कम एक से दो बार पूरे chapters का खुलासा पड़के जाना है क्योंकि इसमें से literature भी आएगा question answer भी इसी से पूछे जाएंगे उसके बाद आपने क्या करना है जब आप रिवीजन कर रहे हो अभी आपने रिवीजन स्टार्ट कर देनी है तो पॉइम में पॉइम का नाम क्यूंकि जब आपको वहाँ पे शेर दिये जाएंगे उसकी तश्री करनी होगी स्टैंजा दिये जाएंगे उनकी तश्री करनी होगी वहाँ पे पॉइम का नाम भी पूछता है और पॉइट का नाम भी पूछता है अंस्टीन पैसिज के लिए आपने क्या करना है उसको अच्छे से पढ़ना है अच्छे से समझना है और उसको अच्छे से आंसर भी करना है अच्छा मेरी बात ध्यान से समझना उर्दू का जो paper होता है वो easy ही होता है बट lengthy होता है इंसान lengthy चीज करने में time management नहीं कर पाता जल्दी जल्दी लिखने में बहुत सारी mistake हो जाती है बीच में cutting करता है तो वो cutting avoid करनी है lengthy paper होगा गड़ी साथ लेके जाना बात समझें कि नहीं है गड़ी आपने साथ रखनी है यह यार रखना इस paper में अच्छा उसके बाद जो note होगा जैसे गजल पे note उसने पूछा तो इसमें जो important point है उसको अच्छे से highlight करना है जो आपको आता है उसको अच्छे से highlight करना है क्य क्रामीनर के पास जाता है आपका paper जितना अच्छा paper दुलहन की तरह सजा हुआ जाएगा उतने अच्छे नंबर वो दिल खोल के आपको देगा और जितना अच्छा सजा सजा के जो आपको आता है उसको highlight करके लिखोगे उतने अच्छे नंबर आपके आने वाले हैं जैसे autobi आपने क्या करना है जैसे गालिब का आगया तो उसका data birth याद रखना है उसकी important information वो कहां पैदा हुआ है उसकी school उसका school कौन सा था उसकी university कौन सी थी उसका कोई famous share हो गया वो भी लिख देना बास समझेगी नहीं तो इससे क्या हो जाता है paper का level up हो जाता है जो zero level पे होता है उसका grade क्या कर जाता है बढ़ जाता है examiner समझता है कि बच्चे को आता है उसके बाद जब letter और application आएगा बिलकुल fresh page से शुरू करना है एक page का ही लिखना है fresh page से शुरू करना है और जब essay आएगा मान लो कि essay आगया आपका गांधी जी पे essay आगया तो गांधी जी पे जो important important points हैं वो आपने highlight करने हैं जैसे गांधी जी कहां पैदा हुए कितनी डेट को पैदा हुए गांधी जी के पास school कौन सा था उन्होंने degree कौन सी हासिन की थी उन्होंने कौन कौन सा revolution कहां कहां कब कब शुरू किया और उसको highlight करना है highlight करने से क्या हो जाएगा और जो आता है उसको highlight करना है क्योंके अगर आप बेकार चीज़ को highlight करोगे तो वहाँ पे examiner को पता चल जाएगा कि यार इसको आता कुछ नहीं है ऐसे फालतू के point highlight कर के गया है और इसके बाद जब ये सारी चीज़ें अगठी हो जाए अचा grammar आपको पता है grammar कैसे आती है मैंने blast वाली वीडियो में आपको अच्छे से बता दिया था grammar में इतनी tension लेने वाली बात नहीं है grammar असान ही आती है और उसके बाद इसके बाद आपने पूरी रात जागना पड़े जागना बढ़ पेपर से पहले एक पुराना पेपर उठाओ और उसका test दे दो एक पुराना पेपर उठाओ और उसका क्या कर लो test दे दो और पुराना पेपर मतलब previous year paper होना चाहिए बात समझाई के नहीं अच्छा एक चीज़ में और add करना चाहूंगा कि जो ये note आगया autobiography होगी उसके लिए भी आप previous year paper देखोगे जो बार बार पुछा है उस पे थोड़ा ज्यादा focus रखोगे बात समझागी नहीं अच्छा इसके बाद क्या इसके बाद जब कल paper होगा तो तब आपने क्या करना है तब आप मुझे पता कि आप सुबा उठोगे सहरी होगी रोजा रखोगे और उसके बार पक्का पक्का नहाना ठीक है और अल्ला ताला से दुआ करना कि आपका paper क्या हो अच्छा हो और ये जो गड़ी का मसला है मैं इस पे बड़ा focus रहूँगा क्योंके paper बहुत लंती है time management होना चाहिए तो आपने गड़ी साथ रख ले के जाना है समझाई कि नहीं है कल पापा की, दादू की, दादी की, ताए की, चाती की अगर गड़ी नहीं है तो उनसे मांग लेना और ले के जाना गड़ी ठीक है उसके बाद 30 मिनट पहले universal rule है कि कुछ पढ़ने का नहीं होता paper को दुलहन की तरह सजाना समझाई कि नहीं है अच्छे से read करना paper को जो आता है उसको पहले लिखना बाद समझाई कि नहीं है ताँके examiner जैसे ही आपका paper खोले पहला page पढ़े और उसमें वाह वाह बोले ताँके आगे उसको पढ़ने की जरूरत ना हो और spelling mistake खाला के paper lengthy आएगा spelling mistake देखना कौन सी spelling आप गलत लिख रहे हो और खुला खुला लिखना ऐसे नहीं है कि मतलब कंजूसी कर रहे हो paper की पेपर की कुझूसी नहीं करनी खुला खुला लिखना है तांके examiner को मज़ा आए कि हाँ यार राशित का paper बड़ा अच्छा है जुल्फकार का paper बहुत अच्छा है फरहाना का paper बहुत अच्छा है इंत्याज का paper बहुत अच्छा है ठाकिब का पेपर बहुत अच्छा है बास समझेगी निये और जितना हो सके कटिंग नहीं करनी है और लास्ट अगर कोई कोश्चन नहीं आता तब भी उस कोश्चन को attempt करना है पेपर पूरा attempt करके आना है ऐसा नहीं है कोई चीज़ छोड़ जानी है जब आप छोड़ के आते हो तो आपके chances होते हैं कि उस कोश्चन में आपके zero number होगे बर जब आप पुछ लिखके आते हो तो पांच मेंसे ना करते हुए दो दो number तो देगा hope आपको ये वीडियो informative लगी होगी best of luck मेरी भी आपसे यही दुआ है मेरी भी रब से यही दुआ है कि आपका paper बहुत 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 क्या होगा अच्छा होगा और science की tension बिलकुल नी लेना क्योंकि science के मैंने सारे one shot अपने YouTube चैनल पे डाल दिये है hope for your best अल्ला हाफिस मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए अपना धियान रखें अल्ला हाफिस रब राखा शुब रातरी जैहिंद